नमस्कार, आज हम बात करेंगे Drainage System Of Rajasthan, यानी राजस्थान के अपवाह तंत्र के बारे में आज हम बात करेंगे। बात करें राजस्थान की तो राजस्थान की गणना भारत के शुष्क प्रदेशों में की जाती है, अतः यहाँ नदियों एवं झीलों का विशेष महत्व है। राजस्थान में न केवल नदियाँ कम मिलती है, अपितु यहाँ पर जो वर्ष भर प्रवाहित होने वाली नदियाँ हैं उनका भी अभाव है। राजस्थान की अपवाह प्रणाली की बात करें तो राजस्थान की अपवाह प्रणाली यहाँ की भूगर्भिक संरचना, धरातल और अरावली पर्वतमाला तथा जलवायु द्वारा नियंत्रित होती है। यानी जो राजस्थान की अपवाह प्रणाली है वो ये राजस्थान की भूगर्भिक संरचना, राजस्थान के धरातल, अरावली पर्वतमाला और राजस्थान की जलवायु द्वारा नियंत्रित होती है। यहाँ की अपवाह की मुख्य विशेषता यह है कि यहाँ आंतरिक प्रणाली पाई जाती है। राजस्थान की नदियों को हम तीन समूहों में बांट सकते हैं या राजस्थान के अपवाह तंत्र को हम मुख्यतः तीन समूहों में या तीन भागों में बांट सकते हैं, जिसमें सबसे पहला है बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ, दूसरा है अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ और तीसरा है अंतःप्रवाहित होने वाली नदियाँ। यानी राजस्थान की नदियों को हमने तीन समूहों में बांटा, जिसमें पहला था बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली, दूसरा है अरब सागर में गिरने वाली और तीसरा है अंतःप्रवाहित होने वाली नदियाँ। अब हम बात करते हैं सबसे पहले बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों के बारे में। इसके अंतर्गत जो नदियाँ गिरती है या प्रवाहित होती है वो है चंबल, बनास, बाणगंगा और इनकी सहायक नदियाँ हैं काली सिंध, पार्वती, परवन, कोठारी आदि। ये सभी भी बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती है या बंगाल की खाड़ी में गिराने वाली नदियों में सहायक नदियाँ हैं ये। अब हम बात करते हैं चंबल नदी के बारे में। चंबल नदी, इसके उद्गम की बात करें तो इसका उद्गम है मध्य प्रदेश में महू के निकट मानपुर के समीप जमापाव जनापाव की पहाड़ियों से। यानी चंबल नदी का उद्गम मध्य प्रदेश में महू के निकट जनापाव की पहाड़ियों से होता है और यह नदी राजस्थान में चौरासीगढ़ किले के निकट से प्रवेश करती है। यानी मध्य प्रदेश से उद्गम होने के बाद ये राजस्थान में चौरासीगढ़ किले के निकट से प्रवेश करती है। इसके बाद यह कोटा बूंदी जिलों की सीमा बनाती हुई तथा सवाई माधोपुर और कोटा की सीमा बनाते हुए अंत में इटावा नगर यानी उत्तर प्रदेश में यमुना में मिल जाती है। और इसकी कुल लंबाई की बात करें तो इसकी कुल लंबाई है नौ सौ पैंसठ किलोमीटर, जबकि राजस्थान में इसकी लंबाई है एक सौ पैंतीस किलोमीटर।
इस नदी पर चौरासीगढ़ के पास एक जलप्रपात बनता है, उसका नाम है चूलिया जलप्रपात। यानी चौरासीगढ़ किले के पास चंबल नदी चूलिया नामक जलप्रपात बनाती है। और चंबल नदी सवाई माधोपुर एवं धौलपुर के क्षेत्रों में अत्यधिक कटाव के कारण बीहड़ भी बनाती है या बीहड़ों का निर्माण करती है। चंबल नदी पर तीन बाँध बने हुए हैं, जिनमें पहला है गांधी सागर बाँध, दूसरा है जवाहर सागर बाँध और तीसरा है राणा प्रताप सागर बाँध और एक बैराज है वो है कोटा बैराज। ये सभी सिंचाई एवं जल विद्युत के लिए प्रमुख स्रोत हैं। और चंबल नदी की सहायक नदियाँ हैं बनास, काली सिंध, पार्वती आदि ये इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ हैं। अब चंबल की सहायक नदियों में हम सबसे पहले बात करें काली सिंध की, काली सिंध नदी की, तो काली सिंध नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के देवास के निकट से होता है और यह झालावाड़ और बारां जिले में बहती हुई नानारे के निकट चंबल नदी में मिल जाती है। यानी मध्य प्रदेश से निकलने के बाद यह झालावाड़ एवं बारां जिले में प्रवाहित होती हुई नानारे के निकट चंबल नदी में मिल जाती है। काली सिंध की प्रमुख सहायक नदियाँ हैं परवन, उजाड़, निवाज और आहू। दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं पार्वती नदी की। पार्वती नदी भी चंबल नदी की सहायक नदी है। पार्वती नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के सीहोर के निकट से होता है और यह बारां जिले में प्रवाहित होती हुई सवाई माधोपुर जिले में पालिया के निकट चंबल नदी में मिल जाती है। पार्वती नदी की प्रमुख सहायक नदियाँ हैं अंधेरी, रेतरी, अहेली, कूल, ये इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ हैं। नेक्स्ट है वापनी नदी। वापनी नदी इसे ब्राह्मणी नदी के नाम से भी जाना जाता है। यह चित्तौड़गढ़ जिले में हरिपुरा गांव से निकलकर भैंसोरगढ़ के निकट चंबल नदी में मिल जाती है। नेक्स्ट है मेज नदी। मेज नदी भीलवाड़ा जिले से निकलकर बूंदी में लाखेरी जी लाखेरी के निकट चंबल नदी में मिलती है। यानी मेज नदी भीलवाड़ा जिले से निकलकर बूंदी में लाखेरी के निकट चंबल नदी में मिलती है। और एक और है गंभीरी नदी, जो कि चंबल नदी की सहायक नदी है। यह मध्य प्रदेश में जावद की पहाड़ियों से निकलकर चित्तौड़गढ़ जिले में बहती हुई चित्तौड़ नगर से दो किलोमीटर उत्तर में बीड़च में मिल जाती है।
अब दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं बनास नदी की या बनास नदी के अपवाह क्षेत्र के बारे में। यह भी बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों में से प्रमुख नदी है। बनास नदी के उद्गम की बात करें तो बनास नदी का उद्गम अरावली की खमनोर की पहाड़ियों से होता है, जो कि कुंभलगढ़ से पाँच किलोमीटर दूर स्थित है। यह राजस्थान की प्रमुख नदी है क्योंकि इसका संपूर्ण प्रवाह क्षेत्र राजस्थान में ही है। कुंभलगढ़ से निकलने के बाद यह नदी नाथद्वारा, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, सवाई माधोपुर और कोटा जिलों में प्रवाहित होती है और अंत में कोटा में चंबल नदी में मिल जाती है। बनास नदी की सहायक नदियों की बात करें तो इनमें है बेड़च नदी, कोठारी नदी, खारी नदी, मैनाल नदी, बांडी नदी, मानसी नदी, धुंध, मोरेल, ये इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ हैं। बनास नदी को वन की आशा भी कहा जाता है। अब बनास नदी की प्रमुख सहायक नदियों में हम सबसे पहले बात करें बेड़च नदी की। बेड़च नदी के उद्गम क्षेत्र की बात करें तो इसका उद्गम होता है गोगुंदा की पहाड़ियों से, जो कि उदयपुर के निकट है। उदयपुर के निकट इसे आयड़ नदी के नाम से जाना जाता है। वह उदय सागर झील में निकल उदय सागर झील से निकलने के पश्चात इसे बेड़च नदी के नाम से जाना जाता है। यानी बेड़च नदी को उदयपुर के निकट तो आयड़ नदी के नाम से जाना जाता है और उदय सागर झील से निकलने के पश्चात आयड़ नदी को बेड़च नदी के नाम से जाना जाता है। बिगोद के निकट बनास में मिल जाते हैं। बिगोद यानी भीलवाड़ा ज़िले में है, वहाँ यह बनास नदी में मिल जाती है। नेक्स्ट है कोठारी नदी, यह भी बनास नदी की सहायक नदी है। यह उदयपुर ज़िले के उत्तरी भाग से निकलती है और उसके पश्चात यह लगभग 145 किलोमीटर प्रवाहित होने के बाद भीलवाड़ा ज़िले में बनास में मिल जाती है। यानी कोठारी नदी उदयपुर के उत्तरी भाग से निकलती है और भीलवाड़ा में यह बनास नदी से मिल जाती है। नेक्स्ट है खारी नदी। खारी नदी का उद्गम उदयपुर ज़िले के बिजराल ग्राम की पहाड़ियों से होता है और अजमेर ज़िले में देवली के निकट यह बनास नदी में मिल जाती है। यानी खारी नदी उदयपुर ज़िले के बिजराल ग्राम की पहाड़ियों से निकलती है और देवली के निकट यह बनास नदी में मिल जाती है। नेक्स्ट है बाणगंगा। बाणगंगा का उद्गम जयपुर ज़िले की बैराट की पहाड़ियों से होता है और इसके बाद जयपुर, दौसा, सवाई माधोपुर, भरतपुर जिल भरतपुर ज़िलों में प्रवाहित होती हुई अंत में आगरा के फतेहाबाद के निकट ये यमुना नदी में मिल जाती है।
तो ये तो बात की हमने बनास नदी और उसकी सहायक नदियों के बारे में। अभी तक हमने चंबल नदी और बनास नदी के अपवाह क्षेत्र और उसकी सहायक नदियों की बात की, जो कि बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती है। अब हम बात करते हैं अरब सागर में अपना जल गिराने वाली नदियों के बारे में, अरब सागर में गिरने वाली नदियों के बारे में। इसके अंतर्गत मुख्यतः जो नदियाँ आती है वो है लूनी नदी, माही नदी, साबरमती नदी। सबसे पहले हम बात करते हैं लूनी नदी की। लूनी नदी का उद्गम पश्चिमी लूनी नदी का उद्गम अजमेर ज़िले के नाग पहाड़ से होता है और लूनी नदी पश्चिमी राजस्थान की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी है। लूनी नदी अजमेर ज़िले के नाग पहाड़ से निकलने के बाद जोधपुर, पाली, बाड़मेर, जालोर ज़िलों में प्रवाहित होने के बाद अंत में कच्छ के रण में प्रवेश करती है। लूनी नदी की मुख्य विशेष विशेषता यह है कि बाल इसका पानी बालोतरा तक तो मीठा रहता है और उसके पश्चात खारा हो जाता है। लूनी नदी की सहायक नदियों की बात करें तो इनमें है, सबसे पहले बात करते हैं लीलड़ी नदी। यह नदी अजमेर में जवाजा के निकट से निकलकर पाली ज़िले में लूनी नदी में मिल जाती है। यानी लीलड़ी नदी जो कि लूनी नदी की सहायक नदी है, यह अजमेर में जवाजा के निकट से निकलती है और पाली ज़िले में लूनी नदी में मिल जाती है। दूसरे नंबर पे है मीठड़ी नदी। यह पाली पाली में अरावली की पहाड़ियों से निकलकर पाली व बाड़मेर में बहती हुई पांवला गांव के समीप लूनी नदी में मिल जाती है। तीसरी है जवाई नदी। यह नदी पाली तहसील के गोरिया गांव से निकलती है और जालोर में पल्लाई गांव के समीप इसके बाएं किनारे पर सूखड़ी नदी तथा बिराना गांव में यह खारी नदी से मिलती है और इसके पश्चात बाड़मेर में लूनी नदी से मिलती है। यानी कि जवाई नदी है, यह पाली के गोरिया गांव से निकलती है, उसके बाद ये जालोर में पल्लाई गांव के समीप इसके बाएं किनारे पर सूखड़ी नदी मिलती है। यानी जालोर में पल्लाई गांव के समीप इसके बाएं किनारे पर सूखड़ी नदी मिलती है, जबकि बिराना गांव में यह खारी नदी से मिलती है। इसके पश्चात बाड़मेर में यह लूनी नदी से मिल जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सूखड़ी प्रथम, यानी सूखड़ी प्रथम नदी की। यह अरावली से निकलकर बाली में सरदार समंद में गिरती है। नेक्स्ट है सूखड़ी द्वितीय। यह भी अरावली की पहाड़ियों से निकलकर पाली में बहती हुई बाड़मेर में लूनी नदी में मिलती है। और सूखड़ी द्वितीय के अतिरिक्त एक और है सूखड़ी तृतीय।
यह खारी एवं जवाई नदियों के संगम के पश्चात नदी के ऊपरी भाग में एक सहायक नदी सुकड़ी तृतीय के नदी, सुकड़ी तृतीय के नाम से जानी जाती है। यानी सुकड़ी तृतीय नदी है वह खारी एवं जवाई नदी के संगम के पश्चात नदी के ऊपरी भाग में एक सहायक नदी सुकड़ी तृतीय तृतीय नदी के नाम से जानी जाती है, जो बाद में लूनी नदी में मिल जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बांडी प्रथम की, यानी बांडी नदी की। यह अरावली से निकलकर पाली में लालसीन गांव के समीप लूनी नदी में मिल जाती है। यानी पाली नदी, पाली से निक पा, अरावली की पहाड़ियों से निकलकर पाली में लालसीन गांव के समीप लूनी नदी में मिल जाती है। दूसरी है बाड़ी बांडी द्वितीय। यह नदी सिरोही में अरावली पहाड़ियों से निकलकर जालोर में सुकड़ी तृतीय में मिल जाती है। नेक्स्ट है सागी नदी। सिरोही की सागी नदी का उद्गम सिरोही की अरावली पहाड़ियों से होकर होता है और जालोर में बहती हुई बाड़मेर जाकर लूनी बाड़मेर में लूनी में मिल जाती है। सागी नदी है वो अरावली की पहाड़ियों से निकलती है और जालोर में बहती हुई बाड़मेर में लूनी में मिल जाती है। अब हम बात करते हैं माही नदी के बारे में। माही नदी इसके उद्गम क्षेत्र की बात करें तो यह मध्य प्रदेश की मध्य प्रदेश की महू की पहाड़ियों से इसका उद्गम होता है और यह बांसवाड़ा राजस्थान में बांस, बांसवाड़ा ज़िले के खाटू ग्राम से प्रवेश करती है और यह डूंगरपुर और बांसवाड़ा की सीमा बनाते हुए खंभात की खाड़ी में प्रवेश करती है, गिरती है। बांसवाड़ा के निकट माही नदी पर माही बजाज सागर बांध का निर्माण किया गया है और इसका प्रयोग, जिसका प्रयोग सिंचाई हेतु किया जाता है। माही नदी की सहायक नदियों की बात करें तो उनमें है सोम, जाखम, अनास, चाप, मोरेन, ये इसकी सहायक नदियाँ। नेक्स्ट हम बात करते हैं साबरमती नदी की। साबरमती नदी का उद्गम उदयपुर के दक्षिण पश्चिम से होता है और यह उदयपुर एवं सिरोही जिलों में प्रवाहित होती हुई गुजरात में प्रवेश कर खंबात की खाड़ी में गिरती है। साबरमती नदी की सहायक नदियाँ हैं हथमती, मेशरवा, याजम इसकी सहायक नदियाँ हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं तीसरे अपवाह तंत्र यानी अंतःप्रवाहित होने वाली नदियों के बारे में। राजस्थान में अनेक छोटी छोटी नदियाँ हैं जो कि कुछ दूरी तक प्रवाहित होने के बाद रेत या भूमि में विलीन हो जाती है, उन्हें अंतःप्रवाहित होने वाली नदियाँ कहा जाता है। इस प्रकार की नदियों में प्रमुख है कांतली नदी, साबी नदी, कांकानी नदी आदि। सबसे पहले हम बात करते हैं अंतःप्रवाहित होने वाली नदियों में कांतली नदी की।
कांतली नदी सीकर ज़िले की खंडेला की पहाड़ियों से निकलकर लगभग 100 किलोमीटर की दूरी तक प्रवाहित होने के बाद सीकर, झुंझुनू जिलों में बहती हुई चूरू जिलों में प्रवेश कर वहाँ की रेतीली भूमि में विलुप्त हो जाती है। यानी कातली नदी सीकर ज़िले के खंडेला पहाड़ियों से निकलती है और लगभग 100 किलोमीटर तक ये प्रवाहित होती है और सीकर झुंझुनू जिलों में बहती हुई है, चूरू ज़िले में, चूरू ज़िले की रेतीली भूमि में विलुप्त हो जाती है। केवल वर्षा काल में ही इसमें जल प्रवाहित होता है, जल की उपलब्धता होती है। दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं साबी नदी की। साबी नदी है जयपुर की सेवर पहाड़ियों से निकलकर बानसूर, बहरोड, किशनगढ़, मुंडावर, तिजारा में बहती हुई हरियाणा में प्रवेश करके विलुप्त हो जाती है। यानी ये साबी नदी जयपुर से निकलती है और अंत में हरियाणा में विलुप्त हो जाती है। और तीसरे नंबर पे है काकानी नदी। काकनई नदी के नाम से भी जाना जाता है इसे। इस नदी को मसूर, मसूरदी नदी के नाम से भी जाना जाता है और यह नदी जैसलमेर से लगभग 27 किलोमीटर दक्षिण में कोटरी गाँव से निकलकर कुछ किलोमीटर बहकर रेत में विलुप्त हो जाती है। यानी काकानी नदी जैसलमेर के दक्षिण में लगभग 27 किलोमीटर दक्षिण में कोटरी गाँव से निकलती है और कुछ किलोमीटर बहने के बाद यह विलुप्त हो जाती है। अंतःप्रवाहित होने वाली नदियों में एक और है घग्गर नदी। इसे प्राचीन सरस्वती नदी के नाम से भी जाना जाता है। इसकी उत्पत्ति हिमालय की शिवालिक पहाड़ियों से होती है और यह हरियाणा में प्रवाहित होती हुई हनुमानगढ़ ज़िले में टिब्बी तहसील में प्रवेश करती है। यानी राजस्थान में यह हनुमानगढ़ ज़िले में, हनुमानगढ़ ज़िले के टिब्बी तहसील से प्रवेश करती है। हनुमानगढ़ गंगानगर में प्रवाहित होने के बाद यह पाकिस्तान तक प्रवाहित होती है। इस नदी को स्थानीय भाषा में नाली नदी के नाम से भी जाना जाता है और इसे मृत नदी भी कहा जाता है। तो ये है बात की हमने घग्गर नदी की। इसके अतिरिक्त जो अंतःप्रवाहित होने वाली नदियाँ हैं उनमें है मेढा नदी, रूपनगढ़ नदी, तुरंतमती नदी, खारी नदी, खंडेला नदी आदि प्रमुख नदियाँ जो कि अंतःप्रवाहित होने वाली नदियाँ हैं। लास्ट में हम देख लेते हैं मैप को। इसमें जो राजस्थान की प्रमुख नदियाँ हैं उसको दिखाया गया है। दक्षिण की से बात करें तो इसमें है प्रमुख माही नदी, पश्चिमी बनास नदी, लूनी नदी और लूनी की सहायक नदियाँ हैं मीठड़ी, जवाई, सूकड़ी आदि। चंबल नदी जो कि दक्षिण से प्रवेश कर रही है राजस्थान में, इसकी प्रमुख है सहायक नदियाँ हैं आहू, काली सिंध, परवन, पार्वती आदि।
उत्तर में घग्गर नदी, पश्चिम में जो काकनी या मसुद्री नदी है। ये राजस्थान की प्रमुख नदियों की आज हमने बात की। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you.